नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 21 जून 2022 और स्वागत है आपका एडिटोरियल डिस्कशन में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हिंदू का आर्टिकल डिस्कस करेंगे, सेक्शन आईपीसी सेक्शन 498 ए के मिसयूज से संबंधित। दूसरे नंबर पे आर्टिकल डिस्कस करेंगे आईटी एक्ट सेक्शन 66 ए के बारे में। सरकार पिछले दरवाजे से कोशिश कर रही है इस सेक्शन को वापस लाने के लिए। ये सेक्शन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा स्ट्राइक डाउन कर दिया गया था 2015 में श्रेया सिंघल केस में। तीसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे इंडियन एक्सप्रेस का, इंडिया नेपाल रिलेशन से संबंधित, उसमें फोकस है हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स पर। डिस्कशन हम स्टार्ट करें उससे पहले एक एग्जाम्पल इंटीग्रिटी का जो एथिक्स में आप दे सकते हो। सत्येंद्र दुबे के बारे में शायद आप सबने सुना होगा, मैं आपको बता देता हूं ताकि आप एग्जाम्पल लिख सको। ये इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस के ऑफिसर थे, national highway authority of India के साथ काम कर रहे थे। इन्होंने ना सेंट्रल गवर्नमेंट के एक ambitious project golden quadrilateral highway, golden quadrilateral highway project में ना जो इंडिया की मेजर सिटीज है ना, जैसे दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, इनको आपस में जोड़ा जाना था और एक क्वाड्रिलेटरल बन रहा था इस प्रकार से इस प्रोजेक्ट में, इसलिए नाम है golden quadrilateral highway construction project. तो इस प्रोजेक्ट में ना एक नेक्सस देखने को मिल रहा था, वो ऑफिसर्स जिनके ऊपर जिम्मेदारी थी प्रोजेक्ट को कैसे इंप्लीमेंट किया जा रहा है उसको सुपरवाइज करने की, वो ऑफिसर्स लोकल कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ मिलके करप्शन कर रहे थे, जिसको एक्सपोज किया गया सत्येंद्र दुबे के द्वारा। उस समय वाजपेयी की सरकार थी। तो ना इन्होंने जब खत लिखा था ना पीएमओ को, तो उन्होंने ना खत में साफ तौर पर नीचे लिखा था कि ये जो लेटर है ना लीक नहीं होना चाहिए, मेरा नाम किसी भी कीमत पे लीक नहीं होना चाहिए। बट न जाने कैसे इनका नाम ना लीक हो गया। नाम लीक हो गया तो बाद में इनका मर्डर हो गया। तो उस समय जब वाजपेयी की सरकार थी 2003 में ना पार्लियामेंट में खूब हंगामा हुआ था, जब इनकी, इनको मार दिया गया था ना, विपक्ष ने खूब हंगामा किया था कि उस ऑफिसर ने जब बोला था खत में, सीक्रेट लेटर था कि मेरा नाम ना लीक किया जाए, मीडिया में कैसा उनका नाम लीक हुआ। हालांकि पीएमओ को खत मिला ना तो उन्होंने विजिलेंस से जांच करवाने की प्रक्रिया स्टार्ट कर दी थी, लेकिन इनका नाम लीक कर दिया। नाम लीक कर दिया तो वाजपेयी जी उसमें प्रधानमंत्री थे, पार्लियामेंट में उनको जवाब देना पड़ा था कि इस बच्चे की शहादत मतलब काम आएगी, करप्शन के खिलाफ हम लड़ाई लड़ेंगे, ऐसा सब बहुत कुछ उस समय हुआ था। तो एथिक्स में इनका एग्जाम्पल आप जरूर दीजिएगा। इन्होंने इंटीग्रिटी के लिए मतलब अपनी जान दे दी, जान इनकी ले ली गई। बहुत बार देखो एथिक्स में ऐसे एग्जाम्पल होते हैं, जो आज के ऑफिसर्स हैं ना बहुत सारे, वो ना अपना पीआर बहुत करवाते हैं। दिक्कत ये है, पीआर मतलब पब्लिक रिलेशन ऑफिसर रखते हैं अपना पर्सनल, और अच्छी अच्छी खबरें देते हैं मीडिया को। उन खबरों को मीडिया को देने का मकसद ये होता है कि ऑफिसर अपनी खुद की इमेज चमकाना चाहता है। वास्तव में उसने काम किया है नहीं किया है कुछ नहीं पता, बस ऑफिसर अपना खुद का पीआरओ रखता है, वो मीडिया में अच्छी अच्छी न्यूज़ देता रहता है और हमें लगता है कि वो ऑफिसर बहुत अच्छा है। लेकिन वास्तव में सलाम है इन सत्येंद्र दुबे जैसे ऑफिसर्स को जो वास्तव में मतलब पर्सनली करप्शन को प्रयास करने के चक्कर में जिन्होंने अपनी जान तक दे दी। चलिए अब डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article IPC section 498 A के मिसयूज से संबंधित हैं। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो आईपीसी सेक्शन 498 ए है क्या? वाइफ को अगर दहेज के लिए प्रताड़ित किया जाता है हस्बैंड के द्वारा या फिर रिश्तेदारों के द्वारा, तो उस संदर्भ में केस दर्ज होता है। लेकिन देखो इस सेक्शन की ना मिसयूज की खबरें बहुत ज्यादा आ रही हैं और जजेस भी इसको लेकर चिंतित हैं। तो इस मिसयूज को रोकने के लिए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कुछ गाइडलाइंस जारी की। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने देखो ये कहा, जैसे ही पुलिस के पास दहेज से संबंधित केस सामने आता है ना, तो पुलिस एफआईआर फाइल करती है। लेकिन ऐसा नहीं कि एफआईआर फाइल करते ही तुरंत जिनके खिलाफ शिकायत दी गई है उनको पुलिस अरेस्ट कर ले, नहीं। एफआईआर रजिस्टर करने के बाद पुलिस जो है वो उस केस को सौंप दे एक फैमिली वेलफेयर कमेटी को। दो महीने तक वो फैमिली वेलफेयर कमेटी जो है इस केस को हैंडल करेगी और हस्बैंड और वाइफ के बीच मीडिएशन करवाने की कोशिश करेगी। तो ये दो महीने का जो कूलिंग ऑफ पीरियड है, जैसे ही पुलिस ने एफआईआर रजिस्टर की, केस जाएगा फैमिली वेलफेयर कमेटी के पास में। दो महीने तक कोशिश करेगी ये कमेटी हस्बैंड और वाइफ के बीच मीडिएशन का। इसी बीच दो, अब आपके दिमाग में आया होगा दो महीने तक चलो मान लिया फैमिली वेलफेयर कमेटी काम करती रहेगी, तो पुलिस क्या करेगी? तो इन दो मंथ्स में पुलिस जो है वो पेरिफेरल इन्वेस्टिगेशन करती रहेगी। पेरिफेरल इन्वेस्टिगेशन जैसे कुछ अगर एविडेंस इकट्ठा करना है तो एविडेंस इकट्ठा कर लिया, अगर विटनेस की स्टेटमेंट्स को रिकॉर्ड करना है तो विटनेस की स्टेटमेंट को रिकॉर्ड कर दिया, इंजरी संबंधित रिपोर्ट को कलेक्ट करना है तो इंजरी संबंधित रिपोर्ट कलेक्ट कर ली। यानी ये सारी चीजें मीनवाइल इन दो महीने में पुलिस कलेक्ट करती रहेगी। तो ये इंपॉर्टेंट जजमेंट है इलाहाबाद हाईकोर्ट का। अब देखो राइटर ये कहते हैं इसी प्रकार का जजमेंट ना सुप्रीम कोर्ट ने भी दिया था। कब? 2018 में। उस केस का नाम था सोशल एक्शन फोरम फॉर मानव अधिकार वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया। इसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इसी प्रकार से एक कमेटी का गठन किया जाए और वो कमेटी एक महीने तक काम करेगी। फर्क इतना है, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उस कमेटी को दो महीने का टाइम दिया है और सुप्रीम कोर्ट ने इस कमेटी को एक महीने का टाइम दिया था। कमेटी के कंपोजिशन में भी डिफरेंस है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा है इस फैमिली वेलफेयर कमेटी में कोई जवान मीडिएटर है, एडवोकेट है या फिर सीनियर लॉ स्टूडेंट है, इनको भी शामिल किया जाए।
प्राइमरी काम इस फैमिली वेलफेयर कमेटी का यही होगा, हस्बैंड और वाइफ के बीच में मैट्रिमोनियल सेटलमेंट करवाना, यानी डिस्प्यूट को रिजोल्व करवाना। अब देखो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है। सुप्रीम कोर्ट ने ना राजेश शर्मा सुप्रा केस में ये डायरेक्शंस दी थी कि देखो वो दहेज के केसेस जिसमें कोई टेंजिबल फ़िज़िकल इंजरी इन्वॉल्व है मतलब वाइफ की बॉडी पर कोई चोट का निशान है तो उन केसेस में हमारी जो ये गाइडलाइंस है ना कि एक महीने तक केस को भेजा जाए कमेटी के पास तो वो गाइडलाइंस उन केसेस में एप्लीकेबल नहीं होंगी दहेज के जिसमें वाइफ की बॉडी के ऊपर टेंजिबल फ़िज़िकल इंजरीज के निशान है मतलब चोट के निशान है। लेकिन इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जो एक गाइडलाइंस जारी की ना, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा, इवन वो केसेस जिसमें सेक्शन 307 इन्वॉल्व है या फिर वो केसेस जिसमें मैक्सिमम 10 साल की सजा हो सकती है तो उनमें भी हमारी गाइडलाइंस जो है एप्लीकेबल होंगी, यानी दो महीने के लिए कमेटी के पेश के, कमेटी के पास केस जाएगा ही। तो राइटर के अनुसार इलाहाबाद हाईकोर्ट की गाइडलाइंस गलत हैं, क्योंकि देखो अगर मान लीजिए वाइफ की जो हड्डी है फ्रैक्चर हो जाती है चोट की वजह से, आँख में परमानेंट इंजरी हो जाती है या फिर कान में इंजरी हो जाती है, तब भी इलाहाबाद हाईकोर्ट की जो गाइडलाइंस हैं एप्लीकेबल होंगी, यानी पुलिस जो है अरेस्ट नहीं कर, कर सकेगी, दो महीने तक फैमिली वेलफेयर कमेटी जो है केस संभालेगी। सुप्रीम कोर्ट ने तो हालाँकि कह दिया था सीआरपीसी में यानी code of criminal code of criminal procedure में जो प्रोविजंस है ना वो लागू होंगे, मतलब केस कमेटी के पास जाएगा एक महीने तक। इसका मतलब ये नहीं कि पुलिस के ऊपर बैन है कि पुलिस आरोपी को अरेस्ट नहीं कर सकती, समझ गए? यानी सीआरपीसी का जो प्रोसीजर है ना वो किसी प्रकार से प्रभावित नहीं होगा, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था। लेकिन इलाहाबाद हाईकोर्ट ने तो साफ कह दिया है कि दो महीने तक पुलिस अरेस्ट ही नहीं करेगी जब तक केस होगा फैमिली वेलफेयर कमेटी के पास में। तो राइटर कहते हैं, क्वेश्चन रेज करते हैं, इलाहाबाद हाईकोर्ट का जो जजमेंट है, क्या कोर्ट ने अपनी ज्यूरिडिक्शन में रह के ये जजमेंट दिया है? क्योंकि देखो सीआरपीसी के जो प्रोविजंस है ना वो कानून के तहत बने हुए हैं, उसमें सब कुछ क्लैरिफाई है, कब अरेस्ट किया जा सकता है आरोपी को, कब अरेस्ट नहीं किया जा सकता, तो फ्रेशली इंटरप्रेट किया गया है कोर्ट के द्वारा उन प्रोविजंस को, जबकि कानून बनाना तो लेजिस्लेचर का काम है ना कि कोर्ट का। अब एक आर्ग्यूमेंट कुछ एक्सपर्ट्स देंगे, Vishakha versus state of Rajasthan उन्नीस सौ सत्तानवे में सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस दी थी। देखो सुप्रीम कोर्ट ने जो गाइडलाइंस दी थी ना, तो उस समय कोई कानून था नहीं वर्क प्लेसेस पे महिलाओं के सेक्सुअल हरासमेंट को रोकने के लिए। लेकिन इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जो कुछ अब किया है ना, वो एक प्रकार से कानून बनाने के समान है।
ऑलरेडी कानून था, सीआरपीसी में प्रोविजंस हैं, उनको फ्रेशली इंटरप्रेट किया है इलाहाबाद हाई कोर्ट ने, यानी अपनी ज्यूरिडिक्शन से बाहर जाके काम किया है। देखो ये बात सच है, आईपीसी सेक्शन 498 ए के यानी दहेज के बहुत झूठे केसेस सामने आते हैं, मिसयूज होता है, ये बात किसी से छुपी नहीं है। लेकिन इन इस मिसयूज को कम करने के लिए क्या किया जा सकता है? कम से कम 498 ए को डाइल्यूट नहीं किया जा सकता, ऐसा राइटर बोलते हैं। किया यह जा सकता है 2014 की सुप्रीम कोर्ट की जो डायरेक्शंस है ना, कौन से केस में? Arnesh Kumar versus state of Bihar case में, 2014 का एक केस में। इस केस में ना सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पर पुलिस को कहा था, देखो जो अक्यूज्ड पर्सन है ना दहेज के केस में, उसके खिलाफ अगर क्रेडिबल मटेरियल है ना, मतलब विश्वास किया जाने वाला एविडेंस है, या फिर लगता है पुलिस को कि आरोपी को गिरफ्तार करना चाहिए, लगता है का मतलब ऐसा नहीं कि अंतरात्मा की आवाज नहीं, रीजनिंग हो, प्रॉपर लॉजिक हो अरेस्ट करने का, तभी अरेस्ट किया जाए आरोपी को, अदरवाइज नहीं। इसके साथ साथ जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स है ना, उनको रिगरस ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाए। इसके साथ साथ जो रॉन्ग डूअर्स हैं, यानी जो ऑफिसर्स गलत ढंग से अरेस्ट करते हैं, उनको डिपार्टमेंटली पनिश किया जाए ताकि एक डिपार्टमेंट में डेटरेंस क्रिएट हो और जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स हैं वो सही ढंग से जांच करें और किसी निर्दोष को गिरफ्तार ना करें। दूसरी चीज, जो लेजिस्लेचर है, फॉर एग्जांपल स्टेट असेंबली, वो ना सेक्शन 498 ए आईपीसी को बेलेबल बना सकते हैं। अभी ये नॉन बेलेबल है। इसके साथ साथ लेजिस्लेचर सेक्शन 498 ए आईपीसी को ना कंपाउंडेबल भी बना सकते हैं। कंपाउंडेबल का क्या मतलब होता है? देखो, कंपाउंडेबल ऑफेंस वो ऑफेंस होते हैं जिसमें दोनों पार्टीज जो डिस्प्यूट में डिस्प्यूट में इन्वॉल्व है ना, वो बिना कोर्ट की परमिशन के सहमति कर सकती हैं, सेटलमेंट कर सकती हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, जो रेप के केसेस होते हैं ना, वो नॉन कंपाउंडेबल होते हैं। इन केसेस में जो शिकायत करता है और जिन पर आरोप हैं, दोनों कोर्ट की परमिशन के बिना आपस में सेटलमेंट नहीं कर सकते। ऐसे केसेस जो सोसाइटी के अगेंस्ट क्राइम होते हैं, तो वो केसेस होते हैं नॉन कंपाउंडेबल, यानी उन केसेस में दोनों पार्टीज को सहमति करने के लिए, सेटलमेंट करने के लिए कोर्ट की परमिशन लेनी पड़ती है। तो ये एक सजेशन है कि लेजिस्लेचर आईपीसी सेक्शन 498 ए को बेलेबल बना दे और कंपाउंडेबल बना दे। नेक्स्ट, मीडिएशन बिल 2021 अभी पेंडिंग है, ये एक बार आ गया तो फिर सिविल रूट के माध्यम से भी ज़्यादा से ज़्यादा मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स को सोल्व किया जा सकेगा और झूठे केसेस जो हैं वो कम सामने आएंगे।
लेकिन देखो, जब तक लॉ में अमेंडमेंट नहीं हो जाता, तब तक आईपीसी सेक्शन 498 ए का डाइल्यूशन नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर हल, कोई भी हाई कोर्ट अपनी ज्यूरिडिक्शन से बाहर जाके वर्डिक्ट देती है, ऑर्डर पास करती है, तो कल को सुप्रीम कोर्ट उस ऑर्डर को स्ट्रक डाउन कर सकती है, ऐसा राइटर का मानना है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल IT act 66 ए से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो IT act 66 ए 2015 में सुप्रीम कोर्ट ने इसे स्ट्राइक डाउन कर दिया था। था क्या ये एक्ट? इसमें ना वो पर्सन जो ऑनलाइन किसी दूसरे पर्सन को ऑफेंसिव मैसेज भेजता था, जैसे गाली गलोच वाले मैसेज, या फिर कोई पर्सन दूसरे पर्सन को ऐसी इंफॉर्मेशन भेजता जो फॉल्स हो, झूठी हो, बट जानबूझ के वो पर्सन दूसरे पर्सन को इंफॉर्मेशन भेज रहा है ताकि दूसरे पर्सन को खतरे में डाला जा सके, उसके इंसल्ट की जा सके, उसको धमकाया जा सके। तो इन सब केसेस में ना पनिशमेंट का प्रावधान था इस IT act 66 ए में। बट दिक्कत क्या थी, लोकल अथॉरिटीज यानी पुलिस काफी मिसयूज कर रही थी इस एक्ट का, और पुलिस कई बार तो पॉलिटिकल लीडर्स के कहने पे काम करती है ना। तो अनेकों लोगों को गिरफ्तार किया गया इस 66 ए में। फाइनली 2015 में श्रेया सिंघल केस में सुप्रीम कोर्ट ने इस सेक्शन 66 ए को स्ट्राइक डाउन कर दिया, यह कहते हुए कि यह freedom of speech and expression के अगेंस्ट है। अब देखो, हैरानी वाली बात यह है, सुप्रीम कोर्ट ने इसे 2015 में स्ट्राइक डाउन कर दिया, लेकिन लोकल लेवल पे जो पुलिस ऑफिसर्स हैं उनको पता ही नहीं है। तो आप अंदाजा लगा सकते हो हमारे देश में लोकल लेवल पे किस प्रकार से पुलिस ऑफिसर्स अपने आप को अपडेट करते हैं। मतलब बार बार सुप्रीम कोर्ट के स्ट्राइक डाउन करने के बावजूद बार बार इसी एक्ट के अंदर केसेस रजिस्टर होते रहे। फिर फाइनली 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भैया क्या कर रहे हो तुम लोग, डीजीपी को आदेश दिया विभिन्न राज्यों के कि अरे तुम लोकल लेवल पे पुलिस ऑफिसर को बताते क्यों नहीं, इंस्ट्रक्शंस क्यों नहीं देते कि ये एक्ट जो है अब हट चुका है, ना केस दर्ज कीजिए इस एक्ट के अंतर्गत। तो अब जाके मतलब बहुत कम केसेस सामने आ रहे हैं IT act 66 ए के। मतलब आपको हैरानी नहीं हुई, कोई कानून है ही नहीं, कानून हट चुका है, फिर भी उस हटे हुए कानून के तहत केसेस दर्ज हो रहे हैं। और उससे भी ज्यादा, चलो मान लिया पुलिस वालों को नहीं पता, इवन लोकल लेवल पे जो मजिस्ट्रेट हैं वो भी गिरफ्तार होने के बाद जुडिशियल कस्टडी दे देते हैं आरोपी की। मतलब म, म, जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट होते हैं उनसे तो ये उम्मीद की जाती है ना कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट 2015 का उन्हें सुना हो। सभी यूपीएससी एस्पिरेंट्स को पता होता है कि ये एक्ट पहले हुआ करता था, आजकल नहीं है। खैर आज का जो इशू है ना वो ये है, हाल ही में ना एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस आयोजित हुई यूएन के द्वारा आयोजित की गई थी कि एक इंटरनेशनल ट्रीटी आनी चाहिए साइबर क्राइम से लड़ने के लिए। और इस इंटरनेशनल ट्रीटी पर जब नेगोशिएशन चल रही थी ना तो इंडिया ने भी अपना एक सजेशन रखा। इंडिया ने बोला ऑफेंसिव मैसेजेस को क्रिमिनलाइज कर दिया जाए। तो राइटर कहते हैं, अरे भैया सेक्शन 66 ए सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन कर दिया, सेंट्रल गवर्नमेंट फिर से इसे पिछले दरवाजे से लाने की कोशिश कर रही है। इसीलिए उन्होंने यूएन में जब नेगोशिएशन चल रही थी, ये सजेशन दे दिया कि ऑफेंसिव मैसेजेस को फिर से क्रिमिनलाइज कर दिया जाए। पहले 2015 से पहले जो IT act 66 ए में हुआ करता था ना, वही प्रोविजन इंडिया की तरफ से सजेस्ट किया गया यूएन को। तो राइटर कहते हैं, देखो पहली तो बात, इंडिया ने सिर्फ अपना सजेशन रखा है, इंडिया की बात को मान लिया जाएगा कोई श्योरिटी नहीं है। यूके और दूसरे जो डेवलप कंट्रीज है ना, उन्होंने इंडिया के इस सजेशन का विरोध किया है। उनका कहना है इंडिया का ये suggestion freedom of speech and expression के अगेंस्ट है, तो इसे ना माना जाए। और मान लीजिए इंडिया की बात को मान भी लिया गया, यानी इंटरनेशनल ट्रीटी जो आएगी साइबर क्राइम से लड़ने के लिए, उसमें ऑफेंसिव मैसेजेस को क्रिमिनलाइज करने का प्रोविजन कर भी दिया गया, तो इंडिया में ऐसा नहीं होता कि कोई इंटरनेशनल कानून हो तो वो ऑटोमेटिकली इंडिया में लागू हो जाता है। नहीं, इंडिया में अलग सिस्टम है। जब तक डोमेस्टिकली पार्लियामेंट कोई कानून नहीं बनाएगी तो ऑटोमेटिक इंटरनेशनल लॉ हमारे देश में लागू नहीं होने लगेगा। इंडिया में ड्यूल सिस्टम है, मतलब ऐसा नहीं कि इंटरनेशनल कानून जो है वो अपने आप से ही ऑटोमेटिक इंडिया में लागू होंगे, नहीं, कानून तो वही लागू होगा जो पार्लियामेंट से पास होगा। इसके बाद राइटर बोलते हैं, वैसे वैसे तो देखो सुप्रीम कोर्ट ने समय समय पर अपनी जजमेंट्स देते वक्त इंटरनेशनल लॉज को एकोमोडेट किया है, जैसे Vishakha versus state of Rajasthan उन्नीस सौ सत्तानवे के केस में, National Legal Services Authority versus Union of India 2014 के केस में, K S Puttaswamy versus Union of India 2018 के केस में। इन सभी केसेस में वर्डिक्ट देते वक्त सुप्रीम कोर्ट ने इंटरनेशनल लॉज को कंसीडर किया है। तो इंटरनेशनल ट्रीटी अगर बन जाती है ना साइबर क्राइम के ऊपर और उसमें ऑफेंसिव मैसेजेस को क्रिमिनलाइज किया जाता है, तो सुप्रीम कोर्ट उसको भी एकोमोडेट करेगी, इसकी कोई गारंटी नहीं है। क्योंकि इन सब केसेस में सुप्रीम कोर्ट ने जब इंटरनेशनल लॉज को एकोमोडेट किया था ना, इंटरनेशनल लॉ के अकॉर्डिंग अपना वर्डिक्ट दिया था, तो उस समय देखो इन सब इश्यूज पर कोई डोमेस्टिक कानून था नहीं। लेकिन अब तो सुप्रीम कोर्ट की खुद की जजमेंट है 2015 के श्रेया सिंघल केस की, तो सुप्रीम कोर्ट उस जजमेंट को इग्नोर करके इंटरनेशनल लॉ को एकोमोडेट करेगा, इसकी संभावना बहुत कम है। पार्लियामेंट ऐसा कर सकती है, क्योंकि अगर आपने लक्ष्मीकांत पढ़ी हो, मतलब आप बिगिनर हो तो अलग बात है, अदरवाइज लक्ष्मीकांत तो आप सबने पढ़ी ली होगी अभी तक। तो हमारे देश के संविधान के आर्टिकल 253 में ये दिया गया है कि पार्लियामेंट ना इंटरनेशनल ट्रीटीज और एग्रीमेंट्स को इंप्लीमेंट करने के लिए देश में कोई भी कानून बना सकती है। तो अगर international agreement on combating cyber crimes में ऑफेंसिव मैसेजेस को क्रिमिनलाइज किया जाता है ना तो उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट उस एग्रीमेंट को इंप्लीमेंट करने के लिए कानून बना सकती है, यानी इंडिया में भी ऑफेंसिव मैसेजेस फिर से क्रिमिनलाइज क्रिमिनलाइज हो सकते हैं, जैसा IT act section 66 ए में था। बट देखो राइटर बोलते हैं, बेशक पार्लियामेंट कानून बना दे, कानून तो पहले भी था 2015 से पहले, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जिन लॉजिक्स के आधार पर, जिन आर्ग्यूमेंट्स के आधार पर IT act section 66 ए को नलीफाई किया था, वो वो आर्ग्यूमेंट्स तो आज भी मौजूद है ना। तो पार्लियामेंट अगर कानून बना भी देती है तो सुप्रीम कोर्ट उन आर्ग्यूमेंट्स के बेस पे फिर से पार्लियामेंट के द्वारा बनाए गए कानून को नलीफाई कर सकती है। इसलिए अगर इंटरनेशनल एग्रीमेंट में प्रोविजन हो भी गया ऑफेंसिव मैसेजेस को क्रिमिनलाइज करने का, तो देश में कानून आएगा, इस बात की कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि बहुत सी ऐसी निटिग्रिटीज हैं जो हमने इस आर्टिकल में डिस्कस की हैं। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो इंडिया एंड नेपाल रिलेशंस से संबंधित है। फोकस है हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स पर। आप जीएस पेपर टू से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। कंटेक्स्ट देखो ये है, नेपाल में जो west Seti hydro power project है ना, अब इसको टेक ओवर किया जाएगा इंडिया की एनएचपीसी के द्वारा। एनएचपीसी मतलब नेशनल हाइड्रो पावर कॉर्पोरेशन। इससे पहले इस हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का जो एंगेजमेंट था ना, वो चाइना की एक कंपनी के साथ में था। तो ये एक अच्छी चीज है। देखो वेस्ट सेती डैम जो है, ये एक प्रपोज्ड 750 मेगावाट का हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम है। कौन सी रिवर के ऊपर? सेती रिवर के ऊपर। ये है सेती रिवर और ये है करनाली रिवर। पर्टिकुलरली देखो ये स्टोरेज डैम है, पानी स्टोर किया जाता है ताकि बड़ी मात्रा में इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया जा सके। सोचा यह गया है कि जब ये प्रोजेक्ट काम करने लगेगा अपनी फुल कैपेसिटी में, तो ना सिर्फ इस प्रोजेक्ट से इलेक्ट्रिसिटी एक्सपोर्ट होगी इंडिया को, बल्कि नेपाल को भी 31.9% फ्री इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी। और जो लोकल्स प्रभावित हो रहे हैं इस प्रोजेक्ट की वजह से, उन्हें 10 मिलियन नेपाली रुपीस प्लस में 30 यूनिट्स ऑफ फ्री इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी हर महीने। वैसे एक क्वेश्चन ये भी रेज होता है कि चाइना जो है आखिरकार इस प्रोजेक्ट से बाहर क्यों हो गया? चाइना मतलब चाइना की कंपनी इस प्रोजेक्ट से बाहर क्यों आ गई? चाइना की कंपनी का देखो ये कहना था, ये जो प्रोजेक्ट है ना फाइनेंशियली अनवाइबल है, मतलब कॉस्ट ज्यादा आएगी, जितना खर्चा आएगा ना इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में उतना रिकवरी नहीं हो पाएगी।
इतना रिहेबिलिटेशन के लिए पैसा देना है जो लोग डिस्प्लेस होंगे, उसके बाद फ्री इलेक्ट्रिसिटी भी देनी है नेपाल नेपाल को। तो ना सब कुछ काट के जितना खर्चा हमारा आएगा ना वो पूरा नहीं हो पाएगा। यानी फ़ायदा कम है, लागत ज़्यादा है। बट अब देखो, नेपाल के प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा ने यह डिक्लेयर किया है, चूँकि नेपाल की पावर मार्केट जो है वो इंडिया है, नेपाल अपनी इलेक्ट्रिसिटी इंडिया को बेचता है और नेपाल की पॉलिसी है कि नेपाल चाइना के द्वारा एग्जीक्यूटेड प्रोजेक्ट से पावर परचेज नहीं कर सकता, इसलिए ये प्रोजेक्ट हम इंडिया को दे रहे हैं। सीधी सी बात है, शेर बहादुर देउबा जो नेपाल के प्राइम मिनिस्टर हैं, उनका जो इंक्लिनेशन है वो इंडिया की तरफ़ ज़्यादा है। पहले जो प्रधानमंत्री थे केपीएस ओली, उनका झुकाव चाइना की तरफ़ ज़्यादा था। देखो, नेपाल के पास ना हाइड्रो पावर को जनरेट करने का बहुत ज़बरदस्त पोटेंशियल है। 6000 छोटी मोटी रिवर्स है, वहाँ पे पोटेंशियल है टोटल 83,000 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने का। बावजूद इसके नेपाल में देखो पावर की शॉर्टेज काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि नेपाल सिर्फ़ 900 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है। पोटेंशियल वैसे मतलब कैपेसिटी वैसे अभी जनरेट करने की 2000 मेगावाट है, पोटेंशियल तो बहुत ज़्यादा है 83,000 मेगावाट। कैपेसिटी 2000 मेगावाट की है और उससे भी कम इलेक्ट्रिसिटी फ़िलहाल नेपाल के द्वारा खुद से जनरेट की जाती है। नेपाल हालाँकि अब इंडिया को आज के समय में तीन मेगावाट जो पावर है ना वो एक्सपोर्ट कर रहा है, लेकिन पिछले कुछ सालों तक तो लगातार नेपाल इंडिया से इलेक्ट्रिसिटी परचेज कर रहा था। देखो, कुछ ना अनिश्चितता है इंडिया नेपाल इलेक्ट्रिसिटी रिलेशंस में। नेपाल का यह कहना है इंडिया दावे तो बड़े बड़े कर देता है कि हम ये प्रोजेक्ट बनाएँगे, लेकिन इंप्लीमेंटेशन इंडिया का काफी स्लो है। एग्जाम्पल के तौर पर महाकाली ट्रीटी साइन हुई थी उन्नीस सौ छियानवे में। इस ट्रीटी के बाद में यहां पर प्रोजेक्ट इस्टाब्लिश होना था। उस प्रोजेक्ट की सहायता से 6480 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करना था, लेकिन इंडिया अभी तक इस प्रोजेक्ट की डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट लेकर नहीं आया है सामने। इवन मल्टीनेशनल जीएमआर जो कंपनी है ये भी अपर करनाली प्रोजेक्ट को लेकर आगे नहीं बढ़ सकी है। हालाँकि कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिनको लेके काफी तेजी से प्रोग्रेस हो रही है। फॉर एग्जांपल 900 मेगावाट का अरुण थर्ड प्रोजेक्ट है, ये ईस्टर्न नेपाल के संखुवा सभा में है। इसको ना इंडिया की सतलुज विद्युत निगम के द्वारा इंप्लीमेंट किया जा रहा है बूट स्कीम के तहत। बूट स्कीम में क्या होता है, आप बिल्ड करो, यानी जो इंडिया की सतलुज विद्युत निगम है ना, ये बिल्ड कर रही है, बिल्ड करो, कुछ समय के लिए अपने पास रखो और उसके बाद ऑपरेट करो, फिर ट्रांसफर कर दो। ये होता है बूट का मतलब। फाउंडेशन रखी गई थी इस प्रोजेक्ट की 2018 में और प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा 2023 में।
इसके अलावा नेपाल इंडिया को एक और प्रोजेक्ट देने के बारे में सोच रहा है, छह मेगावाट का अरुण फोर प्रोजेक्ट। ये भी उसी कंपनी को दिया जाएगा जो अभी अरुण थर्ड बिल्ड कर रही है, यही सतलुज विद्युत निगम। इसके बाद राइटर कहते हैं, देखो, दिक्कत पता क्या है, अभी फ़िलहाल इंडिया नेपाल के जो रिलेशंस है ना, वो फोकस करते हैं सिर्फ़ पावर सेक्टर पर। लेकिन देखो, जब कोई एक प्रोजेक्ट बनता है ना रिवर के ऊपर तो वो मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट होना चाहिए। Flood control, navigation, fisheries, irrigation, contributing to agriculture growth, मतलब इन सब ऑब्जेक्टिव्स का भी ख्याल रखना चाहिए। लास्ट में कंक्लूड करते हुए राइटर कहते हैं, अभी जो प्राइम मिनिस्टर है ना नेपाल के, शेर बहादुर देउबा, वो इंडिया के साथ काफ़ी अच्छे रिलेशंस मेंटेन कर रहे हैं। तो ये जो वेस्ट सिटी प्रोजेक्ट एनएचपीसी को मिला है, कंप्लीट किया जाएगा इनके द्वारा। तो ये प्रोजेक्ट अच्छे से कंप्लीट होगा ना तो इंडिया की इमेज जो है नेपाल में थोड़ी इंप्रूव होगी और बाद में फर्दर जो प्रोजेक्ट्स हैं हाइड्रो पावर के, वो इंडिया को मिलेंगे। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया इंडिया नेपाल रिलेशंस से संबंधित।